हम पहुंच रहे हैं अब शार्लेट लेक के ऊपर और आप देखेंगे एक दम यह सेलानियों से भरा हुआ है यह दिखिए यहां पर चाय पानी पीने की विवस्ता है और यहां से एक और पॉइंट दिखता है सीलिया पॉइंट जहां पर अभी हम चलेंगे और आगे ही हमको ए पॉइंट भी है और जो हमने बात करी थी पिसरनात मंदिर की वह भी है सो अभी हम चलते हैं शार्लेट लेक देख बड़ा ही अच्छा जाने का रास्ता बना हुआ है थोड़े पत्थर हैं जहां पर आपको देख देख कर पकड़ पकड़ कर समल कर चलना पड़ता है अब चल रहे हैं शार्लेट लेक की तरफ यहां पर देख आपको अपने बस्पन की आदे ताजा करनी है तो आप यह अपनी कच्छी केरी और ककड़ी भी खा सकते हैं चलते हैं हम दिखे लिखा हुआ है कि माथे रान आय तो लॉट पॉइंट देखो लॉट पॉइंट नही वाह अमेजिंग वाह कई दियाब देखें तो एक तरफ यह प्रकरती का अदभृत नजा रहा है घने जंगल के बीच में यह भैटा हुआ पानी शार्लेट लेक वाव यहां पर आप देख सकते हैं कि लोग इस जील के किनारे भी बैठे हैं इंज्जॉय कर रहे हैं और अभी हम भी वहीं चलेंगे और आपको पास से नजारा और दिखाएंगे एक तरफ यह लेक है पीछे हरे भरे पहार मंदिर का घंटा और प्रकरती का यह अध्भूत नजारा दोस्तों इस वक्ते हम माथेडान के अंदर और यहां से हम काफी पॉइंट्स कवर कर रहे हैं कर दो से घूएंगे अप्सा कब्याल प्रजीरी पोटेश्डिये ब्रॉक जोड़ीकाद। तो दोस्तों दोस्तों मनें आपको बताया था कि हम शार्लेट लेक देखकर आते हैं और यह हम पहुँच चुके हैं इस वक्त शार्लेट लेक में बहुत ही सुहाना नजारा है एक तरफ पूरी हरी भरी वादियां और नीचे पानी का किनारा है यह है माथेरान के अंदर शार्लेट लेक बहुत ही शान्त पानी है और आप देख सकते हैं कि लोग बड़े आराम से घूमते फिरते यह शार्लेट लेक को इंज्डॉय कर रहे है अब हम चल रहे हैं शार्लेट लेक के अंदर यहाँ पर रास्ता बना हुआ है और आपको बस पैर समाल कर चलना पड़ता है यह देखी बड़ा ही अमीजिंग फिलिंग आती है जब आपके दुनों तरफ पानी होता है और आप उस पानी के तरफ से चलते रहते हैं यह देखिए यह है शार्लेट लेक का तरफ लेकर रहते हैं यह है जा है यह है यह है शार्लेट लेक है शारलेट लेक माधेरान लेक के बीचों बीच खड़े होके दोस्तों मैंने आपको बताया था कि मैं आपको शारलेट लेक लेकर चल रहा हूँ माधेरान के अंदर तो यह देखिए पूरी प्रकरती से एक तरफ पूरे हरे भड़े जंगल हैं और यहां पर पानी है और मैं लेक के बीचों बीच खड़े होकर आपको पूरे शारलेट लेक का व्यू दिखाता हूँ बहुत ही प्यारा और शांदार व्यू है यहां पर आप भी आ सकते हैं बीच में खड़े रहने के लिए प्रॉपर पूराने जमाने का एक पुल बना हुआ है जहां पर आप देख सकते हैं कि लोग भी खड़े हुए हैं और आप यहां पर अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हैं और इस लेक को इंज्रॉय कर सकते हैं और जब यहाँ पर आएं तो याद रखेएगा कि हमें हमारी सेफटी का ख्याल रखना है क्योंकि पानी और प्रकरती ये दोनों के सामने हमें हमेशा जुक कर और समल कर रहना पड़ता है ये देखिए शारलेट लेक के अंदर एक जो काका बैठे हुए हैं ये मुच्छी पगड़ रहे हैं ये देखिए लगता है कोई न कोई आ गई है इनके चारे में इन्होंने जाल को खीचना शुरू कर रहे हैं हाथ के मुमेंट को देखिए या लेक लेक के अंदर में से ये मुच्छी पगड़ रहे हैं अभी तक पकड़ में नहीं आई है अभी तक पकड़ में नहीं आई है ये उनके ट्रिक है और हम देखते हैं कितनी देर में मुच्छी पगड़ लेते हैं ये देखिए शायद अपने थेली में से कुछ निकाल कर दाना डालना है परफेक्ट यह देखो कर दाना डालना है परफेक्ट यह देखो